आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ अमृतसरी पनीर मसाला की रेसिपी। अगर आपको मेरी आज की बनाई रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे दिए लाइक बटन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल Nishaa's Cookbook को, और साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें सबसे पहले। और अगर आपको मेरी आज की रेसिपी रेलेवेंट लगे तो आप इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। Hi guys, welcome back to Nishaa's Cookbook. ये रेसिपी बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ और घर के बेसिक मसालों के साथ बनाई गई है। चलिए तो अब देर न करते हुए अमृतसरी पनीर मसाला बनाना स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए मैंने एक पैन मीडियम फ्लेम पर रख दिया है और इसमें almost one tablespoon cooking oil add किया है। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा हम इसमें हाफ टी स्पून जीरा ऐड करेंगे, एक से दो पिंच हींग के ऐड करेंगे। जैसे ही जीरा चटकने लगेगा हम इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज चॉप्ड करके ऐड कर देंगे। प्याज को हम लगभग एक से दो मिनट तक सौते करेंगे और अब हम इसमें वन टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर देंगे। और अनियन की फास्ट कुकिंग के लिए हम इसमें थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे और हम इसे अब एक बार फिर से अच्छी तरह कलर चेंज होने तक सौते कर लेंगे। अनियन को हमें ओवर रोस्ट नहीं करना है, बस जैसे ही अनियन का कलर चेंज होने लगेगा हम इसमें वन टेबल स्पून बेसन ऐड कर देंगे। बेसन इस रेसिपी का मेन इंग्रेडिएंट है। ये हमारी अमृतसरी पनीर मसाला की ग्रेवी को एक बहुत ही अच्छा और क्रीमी टेक्सचर देगा। बेसन को लगभग दो से तीन मिनट भूनने के बाद हम इसमें हाफ कप पानी ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करके हम पैन को कवर करके लगभग एक मिनट के लिए इसे पकने देंगे। एक मिनट के बाद कवर हटाकर देखेंगे सारा पानी रिड्यूस हो चुका है। बेसन हमारा बहुत अच्छी तरह से कुक हो गया है। अब हम इसमें एक बड़े साइज़ का टमाटर फाइन चॉप करके ऐड कर देंगे और अब हम इसमें थोड़ा सा सॉल्ट फिर से ऐड करेंगे और हम टमाटर को बहुत अच्छी तरह से बेसन और प्याज में भून लेंगे। हम इसमें हल्दी, लाल मिर्च और धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। अब हम इन सारे स्पाइसेस को एक बार फिर से अच्छी तरह से भून लेंगे और आधा कप पानी फिर से डालकर हम पैन को ऑलमोस्ट एक मिनट के लिए फिर से कवर करके रख देंगे ताकि ग्रेवी इन सारे स्पाइसेस का फ्लेवर अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर ले।
एक मिनट के बाद हम कवर को रिमूव कर देंगे और इस ग्रेवी को बहुत अच्छी तरह से चला लेंगे और इसे हम फिर से रिड्यूस करेंगे। अब हम इसमें वन टीस्पून कसूरी मेथी, दो से तीन फाइन Chopped हरी मिर्च और लगभग one Tbsp fresh cream डाल देंगे। यहाँ मैंने घर के दूध की फ्रेश मलाई ली है। अब हम इन सारे स्पाइसेस को इस ग्रेवी में फिर से अच्छी तरह से भून लेंगे और हम इस ग्रेवी के मसाले को तब तक भूनते रहेंगे जब तक साइड से घी न छोड़ने लगे। आप देख सकते हैं कि हमारा मसाला अच्छी तरह से भून चुका है और पैन में साइड से घी निकल आया है। अब हम इसमें पनीर के क्यूब्स कट करके डाल देंगे। अगर आप चाहें तो आप पनीर को शैलो फ्राई करके भी ऐड कर सकती हैं। मैंने यहाँ पर कच्चा पनीर ही ऐड किया है। अब हम इसे बहुत ही हल्के हाथ से ग्रेवी में मिक्स करेंगे और अपने टेस्ट और चॉइस के अकॉर्डिंग हम इसमें पानी ऐड करेंगे। अगर आपको ग्रेवी थिक रखनी है तो आप कम पानी यूज़ करिए और अगर आपको ग्रेवी थोड़ी सी लिक्विड ही रखनी है तो आप इसमें पानी ज़्यादा ऐड करिए। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे खाना चाहती हैं। अब हम अमृतसरी पनीर मसाला में ऊपर से थोड़ा सा गरम मसाला स्प्रिंकल कर देंगे और फाइन Chopped हरा धनिया ऐड कर देंगे। जब भी हम गरम मसाला पाउडर किसी ग्रेवी में या सब्जी में डालते हैं तो हमें उसे कुछ देर के लिए कवर कर देना चाहिए ताकि जो गरम मसाला पाउडर का अरोमा होता है वो उस ग्रेवी में और सब्जी में अच्छी तरह से आ जाए। हमारी अमृतसरी पनीर मसाला की सब्जी बनकर तैयार है। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि मैं आपके लिए आगे भी ऐसी ही क्विक, इजी और इनोवेटिव रेसिपीज़ ला सकूँ। ग्रेवी में बेसन ऐड करने की वजह से इस ग्रेवी का टेक्सचर बहुत ही क्रीमी बनता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगली बार फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।